पहले तो सबका दन्यवाद शॉट नोटिस पे आप आए और चुनावी टाइम है हमें खुशी है कि चुनावी माहौल में दिन्ली चंडिगड में नहीं बलकि फिल्ड के अंदर जन्नाएक जन्ता पार्टी और अजाद समाज पार्टी का जन्सेवा पत्र हम गोशित कर रहे हैं पिछली बार के जन्सेवा पत्र की अगर मैं बात करूँ तो कई कदम हमने उठाए जिसने प्रदेश को नहीं रा दी जैसे अंचायती राज संस्ताओं में मैला को 50% इसेदारी हो और BCA वर्प को 8% इसेदारी सुनिश्यत करने का कानून बनाने का काम किया वहीं मैला को सरोजगार के अफसर मिले उसके लिए 33% मैलाओं की इसेदारी हमने सुनिश्यत करने का काम किया जो वादा हमारा सबसे बड़ा था रोजगार मेरा अधिकार उसको कानूनी सवरूप देकर प्रदेश में हमने लागू किया 75% पारक्षन चाहे वो ट्रस्ट हो, सोसाइटीज हो, प्राइवेट पार्टनर्शिप फर्म्स हो, कोई कॉपरेशन हो सब के अंदर लागू किया और हमारा द्रिट संकल्प भी है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इसकी नवंबर में सुनवाई है उसके अंदर पूरी पैरवी करकर इसको इंप्लिमेंट भी प्रदेश में हम करेंगे पिछले पात वर्षों में जा रियाडा में निवेश छोड के दूसरे प्रदेशों में जा रहा था हम काम्याब रहे 40,000 करोड का निवेश प्रदेश में लापाए और 40,000 करोड के अंदर सबसे बड़ी बात है कि दुनिया की सबसे बड़ी कार मैनिफेक्टरिंग प्लांट यूनिट मदर यूनिट मारुती का 10 लाख गाड़ी प्रतिवर्ष बनाने वाड़ा 900 एकड में खरकोदा में हम लापाए वही जो एक समस्या थी कि छात्रों को परिक्षाए देने दूसरे दिलों 200-200 किलोमेटर दूर जाना था उसको ग्रेज लेके अंदर 50 किलोमेटर की रेडियस में हमने करवाने का काम किया ऐसी करमचारियों को 20% प्रमोशन में इस्सेदारी दिलवाने का काम किया और एक चीज मैं खुशी के साथ कह सकता हूं कल देश के प्रदानमंतरी इसार उतरे और इसार के अंदर उतरते उनने बाशन में का कि इस हवाई एड़े पर मेरा बड़ा जहाज उतरा तीन साल मात्र के अंदर हमने रनवे भी कंप्लीट किया और जेवर से पहले जो केंदर सरकार का एयरपोर्ट था इसार एयरपोर्ट का रनवे कंप्लीट करवाया और इसार एयरपोर्ट की शुरुवात भी हम करवाएंगे वही प्रदेश के अंदर आम नागरिक को अपना रेवन्यू रिकॉर्ड लेने के लिए दरदर की ठोकरे खानी पड़ती थी प्रदेश के तैसील, सब्डिविजन, डीसी और कमिशनरेट तक का सारा रेवन्यू रिकॉर्ड डिजिटल करवाया प्रदेश के अंदर 17 नए राज्यमार्ग और 7 राष्ट्रे राज्यमार्ग हमने पूरे करवाये और इसके अंदर दो गोशनाए एडिश्ट्रल करवाये जिसमें इसार से रिवाडी की एमपी तक की कनेक्टिविटी और चोटाला डवाली से लेकर पानिपत और आगे मेरत की कनेक्टिविटी भी गोशनाए प्रदेश के अंदर लगबग 29,000 किलोमेटर का रोड नेटवर्क हमने अप्रूव किया, कार्पेट किया, स्ट्रेंथन किया, वाइडन क जिसके अंदर 20,000 किलोमेटर कंप्लीट हो चुका और 9,000 किलोमेटर का कारे अभी भी कारे रत है, हर्याना पहला प्रदेश बना जिसमें 14 फसले MSP पर खरीदी गई, और आने वाड़े समय में भी बविश्य के अंदर इसी प्रकार से किसान को अंग ताक्त देते रहेंगे, मेंदरगड के अंदर मल्टी मॉडल लोजिस्टिक हब की निर्मान की शुरुआत हुई, गुडगाओं में एहली हब के लिए 30 एकड जमीन ने दारिद की गई, बाच्वाद मेंदरगड पहला हवाई पट्टी बनी, जिसके अंदर स्काई डाइविंग हिंदुस्तान में शुरू भी हुई और चार साल से पूरी तोर पर चल रही है, उसके साथ अंबाड़ा एरफोर्स स्टेशन को भी टर्मिनल का निर्मान कंप्लीट हो चुका है और जल्द हम उडान के माध्यम से महाँ पर हवाई आत्राय देखेंगे, मेवात जैसे पिछडे इलाके में, दुनिया का बैटरी स्टेक उनके पास है, उनकी 180 एकड के अंदर एटील की बैटरी की फैक्टरी, रोज का मेवात में नू के साथ लगता है, वहाँ बनाने का काम किया, पहला परदेश बना अर्याना जिसके अंदर मुझे खुशी है जिस किसान को दो-दो महीने तक उसकी की फसल का भाव और पेमेंट नहीं मिलती थी और तारिस गंटे में खाते में पेमेंट पोचाने का कानून भी बनाया और मुझे खुशी है कि हमने चार साल सक्सेस्पुली और याना प्रदेश के प्रतिये किसान के खाते में पैसा पूरा पोचाने का अब ताम किया, वही एक सपना हम लेकर चले थे दिजिटल लाइबरेरी का और 1200 से उपर गाउ में डिजिटल लाइबरेरी हम बनाने में काम्याब रहे और मुझे खुशी एक बात की है तो मैं नर्वाना में गए एक स्थी चोपाल जो चौदरी देविलाल जी ने किसी समय निर्मान किया था वहां डिजिटल लाइबरेरी बनी और उस डिजिटल लाइबरेरी से अठारा बच्चे अब तक सरकारी नौकरी में लग चुके हैं उसके साथ हमने आर्थिक रूप से पिछड़ी नौकरियों में दाखिलों में दस परसेंट रेजर्वेशन लागू करवाया हर जिले में मेडिक के अंदर गोष्णा कराने में हम काम्याब रहे और एक बड़ा कदम क्योंकि इंदी बासी शेत्र अर्याना कोई सोचता नहीं था कि अर्याना के अंदर इंदी की इतनी एमियत है लोर कोर्ट में इंदी का इस्तमाल होता था राइकोट अर्याना पंजाब का जो है वो अंग पर हिंदी भाषा का वर्णन पैरलल रहे उसका हम लाने में कामयाब रहे हैं अब जो हमारा सपना है दोनों संथनों का कि अर्याना विज्वल बने अर्याना प्रगति के पत्थ पर चले और अर्याना को हम आगे कैसे ले कर चले इस वार के जन सिवा पत्र के अंदर कई हम ऐसे कदम उठाएंगे जिसके अंदर से आगे लेकर चले उस पे दोनों संक्तिनों ने चर्चा गंबीरता के साथ करी और उस चर्चा के साथ प्रदेश हित में कदम उठाने का सपने को हम लेकर आगे बढ़ रहे हैं युवाओं की जहां हम बात करते हैं उस सबसे प्राथमिक च करकार से चाहे वो प्राइवेट हो गोर्मेंट हो दोनों सेक्टरों को हम चूने का काम करेंगे पहले ही जी 75% कानून को पूरी तो लागू प्रदेश में करवाएंगे दूसरा जो हमारे युवा साती हैं जिनको बेरोजगारी बत्ता हमने 7000 से बढ़ा कर 9000 पिछले चार स सालों में करकर दिखाया उसका हमने सपना लिया है कि बेरोजगारी बत्ता प्रदेश के अंदर 11000 रुपे प्रती माह हर बेरोजगार को देने का काम हमारा गटबंदन करेगा जहां ग्रामीन सेत्र के बच्चों को नौक्रियों की बात है तो ही देविलाल जी ने एक मुहीं युवा साथी बारी-बारी नौकरियों के एप्लिकेशन फॉर्म्स बरते हैं और उन एप्लिकेशन फॉर्म्स के अंदर 500 रुपे, 1000 रुपे, 2000 रुपे अलग-लग फीस लगाई जाते हैं वन टाइम सो रुपया हम युवा साथी के लिए फीस रखेंगे तो सरकार के पोर्टल पर एक बार भर सकता है और वो इतनी बार भी अप्लिकेशन फॉर्म डिजिटली भरे उसके उपर अतिरिक बोज उसके उपर नहीं रहेगा अगनीवीर योजना जो देश में लागू हुई है पर देश सरकार उसको बदल तो नहीं सकते हैं मगर उन युवा साथियों के लिए जो चार साल देश सेवा में लगाकर आते हैं दो कदम हम उसके अंदर उठाएंगे एक तो जिस तरीके से 10% पुलीस पुलीस के अंदर आज रेजर्वेशन अनाउंस करी है प्रती एक विभाग में उन अगनीवीरों के लिए रेजर्वेशन लागू करी जाएगी कि वो डिसिप्लेंट फोर्स से आए हैं जो उनकी कॉलिफिकेशन है उसके अनुसार उनको रोजगार हम सुरक्षित कर पाए और उसके साथ सिपाई जो पांच साल सेवा करके देश की आएगा ड्यूटी करकर आएगा उसको कैसे जॉब सेक्योरिटी के साथ साथ एक मोका मिले आगे बढ़ने का इसके लिए जितनी हायर एजूकेशन उनकी होगी चाहे वो कॉलेज की हो उनिवर्स्टी की हो और कैसे हमारा सिपाई ऑफिसर बने भोविष्चे के अंदर वो सारी सुविधाएं उनकी प्रदेश सरकार गहन करने का काम करेगी शिक्षा का सारा प्रदेश सरकार चलाएगी वही जो बरती प्रक्रिया है इसके अंदर बारी-बारी देखा जाता है कि अंशेड्यूल इग्जामिनेशन प्रदेश में हम अंदर शेकर जी का अभी का पार्लेमेंट का एक्स्पिरेंस ऊह यू पी ऐसी एक कलेंडर और स्टाफ सेलेक्षिन कमिशन एक कलेंडर लागू करता है और उस कलेंडर के तएद बच्चे को पता है कि बैंकिंक के एक्जाम कब होँगे, रेल वेज के एक्जाम कब होंगे, अर्याना प्रदेश में भी अर्याना पब्लिक सर्विस कमिशन हो स्टाफ सेलेक्शन कमिशन हो दोनों का शेड्यूल कलेंडर हम लागू प्रदेश के अंदर करेंगे कि शेड्यूल के तहर प्रदेश के बच्चों को प्रदेश की नौकरियों का कब examination होगा उसका schedule जारी करें और तीन महिने के अंदर ये प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी सरकार बनते ही जहाँ विदेशों में बच्चे शिक्षा लेने नौकरी करने जाते हैं आज बहुत बड़ी दिक्कत है कि उनके लिए कहीं भी coordination नहीं हो पाती और उस coordination को बहतर करा इसके लिए हमारा संकल्प है कि जिला लेवल पर एक के अंदर foreign corporation विवाब काम बढ़ाएंगे जिसके अंदर किसी तरह की भी emergency response हो या technical मदद हो दोनों चीज़े जिला लेवल पर और सी नए निवेश के अंदर युवा साथी काम शुरू करना चाते है स्टार्ट अप से बह स्टार्ट अप्स के लिए हमने स्टार्ट अप पॉलिशी तो निधारित कर दी मगर एक सीड फंट 20 लाख रुपया प्रती स्टार्ट अप का हम युवाओं को देने का काम करेंगे जिससे उनको आर्थिक साहता के तोर पर नए रोदगार और नए इनोवेशन के लिए उनक लाख नौक्रियां महिलाओं को प्राथमिक्ता के तौर पर दी जाएगी और जिस तरीके से श्रीमति नेना चोटाला जी ने भी कल ये बात रखी है हमारा भी संकल्प है टीचिंग सेक्टर के अंदर आज हम बारी बारी वुमेंट सिक्यॉर्टी की बात करते हैं टीचिंग सेक्टर के अंदर चाहे वो टीचर की पोस्ट हो लेक्टरार की पोस्ट हो या प्रोफेसर की पोस्ट हो जितनी पोस्ट सरकारी स्कूल्स, कॉलेजिज, यूनिवस्टी या आईटियाइज के अंदर है उनके अंदर 50% टीचिंग पोस्ट हमारी हम बेहनों के लिए आरेक्ष कई और विशे हैं या आप तो PDF के साथ हम शेयर भी कर देंगे मैं किसानों के विशे पर जाना चाहता हूं कि खेती बाड़ी हर्याना की प्राच्मिकता है और पांच साल में कई कदम हमने उठाए जैसे अल्टरनेटिव क्रॉप पर साथ जार रुपया प्रती एकड़ पैड़ी से दूसरी फसल पर जब किसान जाता है हम देने का काम करता है तो इसके अंदर हर्याना प्रदेश में प कॉंप कॉंपनसेशन थी जब फसल खराब हो जाती थी जो सरकार वहन करती थी और जो फसल वीमा योजना में ना आने वाले किसान उसको अमने बढ़ाकर 15,000 और 12,000 रुपया खरीफ और राभी की फसलों पर करने का कारे किया अब हमारा संकल्प है कि फसल खराबे पर हम अर कॉन इंशोरी जो इंशोर्ड फार्मर नी है प्रदायनमंत्री फसल वीमा योजनातिक 25,000 रुपया प्रती एकड मौफजा दिया जाएगा और वहीं दूसरी और पर एक मजबूत कदम फसल सुरक्षा स्कीम के लिए हम करेंगे जिसका नाम होगा जन्नायक फसल सुरक्षा स स्कीब जिसके अंदर जो बीमा का प्रीमियम है लगबक साड़े 600 करोड रुपया हमारे किसानों से प्रदेश में प्रतिवर्ष लिया जाता है प्राइवेट कंपनियों को देने का और प्राइवेट कंपनिया बारी बारी प्रतिबंद लगा देती है कि एक दिन का डिले पाई या कट नहीं पाई और बहुत से हमारे किसान पर ताड़ेत होते हैं जो प्रीमियम भरना भी जाते हैं उसके लिए जन्नायक फसल सुरक्षा स्कीम हम प्रदेश में लागू करेंगे जिसके अंदर प्रीमियम की जो फार्मर की राशी है उसको स्टेट गवर्मेंट व हमारे किसानों की खेती बाड़ी करते बद निदन हो जाता है उसके लिए प्रदेश के अंदर जो उनके परिवार को इस आर्थिक दिक्कत के अंदर मदत मिले 10 लाक रुपया आर्थिक सायता की हम स्कीम लागू करेंगे वही हर रोज नई टेकनोलोजी खेती बाड़ी में जैसे ड्रोन्स एक बहुत बड़ा कि कदम है जो आने वाड़े दिनों में जैसे जैसे नैनो टेकनोलोजी यूरिया में आए डी एपी में और फस्क्रॉप्स की तीजों में भी आएगी इस तरह की अधुनिक क्रिशी अंत्रों के लिए 80% अनुदान हम लेकर आएंगे वही किसान के लिए प्राथ्मिक चीज है उसके खेट तक पानी पहुंचा माइनर मेजर तो रिपेर हो जाती है मगर खाड रिपेर नहीं करे जाते हैं और बहुत लंबी काड़ा मी काड़ा के अंदर लाइने लगी रहती है कि सुनवाई नहीं होती कि उनके खाड़ों पर काम प्रदेश में जो रंके हैं उनको पक्का किया जाएगा और पक्के के साथ साथ जो कॉमडरेस रेजीम में 20 वर्षों का प्रतिबंद लगाया गया था कि एक खाल बढ़ने के लिए 2 वर्षों तक सरकार उसमें ना रिपेरिंग का काम करेगि ना री मोडलिंग का काम करेगी इसको बदलकर तुरंत पांच साल पांच दो चीज़े हम इसमें कदम उठाएंगे पहली अगर किसी का खाल किसी कारण तूट जाता है तो दस वर्ष के बाद उसको रिपेर करने के लिए सरकार अनुदान देगी और अगर पूरी तौर पर री मोडल करना पड़ता है तो बीस वर्ष के प्रतिबंद को कम करकर पंदरा वर्ष करने का काम किया जाएगा कई जगे कोविड के बाद हमने नए एक्सपेरिमेंट्स करे थे जिसके अंदर प्रजे सेंटर 200-500 से बढ़ाकर 1800 करे और आज के दिन वो प्रजे सेंटरों की मातरा जो है वो अर्याणा प्रदेश में 400 के लगबा मगर बहुत से ऐसे सबयाड और मंडिया है जिनके अंदर अभी तक शेड का निर्मान नहीं होता है तो हमारा संकल्प है सभी अनाजमंडियों में और खरीज के अंदरों पर शेड की वेवस्ता होगी कि बेमोसम बारिश के करण किसी भी किसान की फसल खराब ना हो आज के दिन मश्रूम की खेती पर विजली के अंदर दो रुपे य एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं जहां कोल्ड हाउसेज और पैक हाउसेज लग रहे हैं हमारे एचरीज हैं अर्याना बहुत बड़ी मातरा के अंदर पोल्ट्री फार्मिंग भी करता है फिश्रीज इन सब के लिए दो रुपे अनुदान का प्रावधान हम करेंगे और फल और सबजीयों की खेती के लिए और उनकी स्टोरेज के लिए विशेश सबसीडी की योजना हम लाने का काम करें एक विशेज जो गाव में गूंगते वे आया है कि आज हम गाड़ी लेते हैं तो कोलेक्टरल जो हम साथ में जमा कराते हैं वो गाड़ी होती है मोटसाइकल ल बीच में आज के दिन एवरिज ट्रेक्टर की वैल्यू और पांच से दस लाग के ट्रेक्टर के बदले में उसको दो एकड़ जमीन गहन करनी पड़ती है उस कंपनी को जिससे उसको पैसा मिल रहा है प्रदेश के अंगर हमारे किसानों के लिए उस सर्थ को जो दो एकड़ जमीन गहन करने की है को लेटरल के तोर पर उसको पूरी तोर पर समाप्त करने का कारे करेंगे उसके साथ जो हमारे खेती के ट्यूवल का कनेक्शन है अरियाना प्रदेश के अंदर 2018 के 23 में जाकर कनेक्शन में है इसकी भी समय सीमा बनाने का काम करेंगे कि किसान को ख्राब हो जाते हैं और बहुत बार देखा गया है कि किसान पीड़े तोकर दर्दर की ठोकरे खाता है मगर सुनवाई नहीं इसका ओन-लाइन मेकेनिजम हम बनाने का काम करेंगे और उस- ओन-लाइन मेकेनिनिजम के माद्यम सिक्षान को सीमिट समय के अंदर या तो उस ट्रूवल कर किर किया जाए नहीं होता तो उसकी रिप्लेसमेंटिमेटली की ज़ा प्रोवेजिट हम बनाने पाम करेंगे वहीं जो अवारा पशू की समस्या है कई कदम हमने उठाए जैसे पिछले साल एक साइज के अंदर 400 क्रोड रुपया सेस के मादम से हमने एकर्तित किया कि पशुधन को सहरा मिल जाए इसी परकार से हर जिले के अंदर बाड़े बनाये जाएंगे जिससे यह जो सड़क पर आज एक्सिनेंट का भी कारण बनते है और कई कैजवल्टी पशुधन की भी मिरंतर होती है वो कम हो और प्रदेश के अंदर इस तरीके से अवारा पशू का जो नुक्सान फसलों को किसानों की पहुँचता है वो समाप्त होने का काम करें और जितने प्रदेश के दुदारू पशू है उसको हम इंशोर कराने का काम गवर्मेंट की और से करेंगे जिससे किसान को एक लाब मिले कि उसके पशूओं को हम कहीं ना कहीं इंच्वार करके उसको एक सिक्यॉर्टी पेरलली दिलवाने का काम अब मैं मात्र शक्ति पे दुबारा आना चाहूंगा एक सपना दोनों दलों का है कि हमारी माताएं जो गर्पात में होती है उनको आर्थिक मदद हम कैसे दे इसके लिए श्रीमती नेना चोटाला जी के वादे अनुशा परदेश में प्यारी बेबे योजना लागू करेंगे जिसमें गर्परदी महिलाओं को प्रतीमा पांच हजार रुपया की साहिता गर्पात के दोरान हो जिससे बच्चे के पालन पोर्शन के लिए उसके उपर कोई आर्थिक मंदी और दबाव ना आए वही जितनी हमारी बेहने गुवर्मेंट जॉप पर ग्रूप सी और डी के अंदर है उनको ग्रह जिले में और अगर ग्रह जिले में पोस्ट उपलग नहीं है तो साठ किलोमेटर के रेडियस के अंदर पोस्टिंग दी जाएगी कि वो अपने घर को भी समाल ले और ग्रैनी होने के नाते वो नोकरी से भी वंचित नार है वही कोशल रोदगार निगम के अंदर देखा गया है कि महिलाओं की संख्याद सीमित है और कोशल रोदगार निगम के अंदर भी जैसे हमने डीपो में 33 परसेंट हिस्टारी दी है मेहाओं को 33 परसेंट इसिदारी ने का काम करेंगे और उसी पर्कार से जितने कोपरेटिव सेक्टर के हमारे और उद्योग है या रोजगार है जैसे वीटा के बूत हो हरित स्टोर हो और जो कदम है इसके अंदर भी 33% महिलाओं के लिए आरक्षिन लागू का हम करने का काम करें वही सरोजगार के लिए महिलाओं को आर्थिक मदद मेरे एक नई स्कीम की शुरुआत करेंगे एक महिला एक लाख एक प्रतिशत स्कीम जिसके अंदर रिण मुक्त महिला को एक लाख रुपे की मदद मिले कि वह अपने घर से रोजगार के अफसर शुरू कर पाए चाए वो कोई पशुपालन का काम हो चाए वो पोल्टरी का काम हो गाओं लेवल पर भी महिलाओं को दाने का आर्थिक बोज बहुत बड़ा होता है और वो नौकरी कई बार नहीं कर पाती क्योंकि घर का दुम्यवारी उसके कंदों पर ज्यादा परती है उनके बच्चों की हायर एजुकेशन तक की पूरी खर्च जो है वो सरकार गहन करेगी ऐसी स्केम हम प्रदेश में ला होता था और प्रदेश सरकार पर लगबग 3800 क्रोड रुपया पड़ा उसके अंदर हमने स्कीम शुरू करी थी कि बेटिया जो बारवी पास होंगी उनको स्कूटी दी जाए उसको बीपील के अंदर भी प्रदेश में हम लागू करेंगे कि कोई भी गरीब बच्चा किसी का अगर वो बारवी चात्रा पास करती है तो उसको स्कूटी का हम सारा देने का काम करेंगे हैं मैं संमाज कल्यांड पर आना चाहूंगा जो प्रदेश की एक रीड की हटी हो बहुत बड़ा वर्ग प्रदेश का है आशा आंगनवाडी वर्कर और मिड़े मील यह तीन ऐसी स्कीम के इंदर सरकार की चल भी है जिसमें महिलाएं बढ़ चड़कर काम करते हैं आज बारी बारी हम दर्णे देखते हैं कि हमारी जो आर्थिक स्तिती है वो कमजोर है और हमसे काम बहुत ज़्यादा लिया जाता है इसके लिए हमने यह फैसला लिया है गठवंदन के तौ कि आशा वाड़ी आशा आंगन बाड़ी और मिड़े मील वाड़ इनको जो हमारा आज बेसिक पे 21,000 का है उसके बराबर प्रतीमा मिले इसको इंशोर करने का उनका मान्दे 21,000 रुपे प्रतीमा हो इसका हम बादा करते हैं सबसे मैत्वपूर्ण चीच गुड़ापा पेंशन अर्याना प्रदेश को लिए हमारा बादा पिछली बार भी रहा था और अर्याना प्रदेश देश में अवल रहा है जिसके अंदर हमने गुड़ापा पेंशन को 3,000 जार रुपे देता है गोशना पंदरा सो की है मारा राजिस्तान जो हमसे लगावा है 700 रुपे देता है उनकी गोशना चाहद 1,000 या बारा सो की है उसको गौवर्मेंट बनते ही 24 गंटे के अंदर 500 रुपे हम पोचाने का काम करेंगे ग्राम पंचायत के अंदर आज सर्प बंचों को जिला परिशत ब्लॉक समिति के मेंबरों आज मेंबर बढ़ने के बाद एक तरह का Oänder रियम कह दिजिए दी जाती है ड़िडाती है पेंशन कह दी दी जाती है लिखने गूरू हो उनके हर वर्स गूरुदू पूर्त जितने हूं है उनके लिए विशेष आयोजन हम प्रदेश में लागू करांगे शरीथालू के लिए शैब नंकाना साब जी जो पाकिस्तान में हैं दो बार यात्रा उती है उसके लिए विशेश परदेश के अंदर हम शुूरात करेंगे स्कीम के तद कि हमारे परदेश के सतरा दालुब भ़री मातरा में वहाँ जाकर अपने गुरुवों को नमन कर पाए प्रदेश के अंदर हर जिले में अमेड कर भवन और अमेड कर चात्रावास का निर्मान किया जाएगा जिसके तहट जो गाओं से गरीब बच्चा शेहर में पढ़ाई करने कॉलिज की या ट्रेनिंग करने उस पर आर्थिक बोध पीजी का और का रहता है उस बोध का उसके मा आता पिता पर बर्डन आपने इसलिए प्रतियक जिले के अंदर निर्मान अमेड कर भवन और अमेड कर चात्रावास के होंगे और सिंगल विंडो प्रानली के तहत जितनी सरकारी योजना है उन भवनों से भी हम आगे लेकर चलेंगे कोशल रोजगार निगम के अंदर रेजर्वेशन नहीं है उसको हम पूरी तोर पर लागू करेंगे और हर सब्डिविजन लेवल पर अमेड कर चात्रावास का निर्मान किया जाएगा जितने हमारे बीपील परिवार है आज उनके पास कई जगे बच्चे दो हो जाते हैं मकान एक रहता है विवस्ता नहीं बढ़ पाती तो एक विशेश स्कीम डॉक्टर वीम्रावं बेडिकर के नाप पर हम शुरू करेंगे जिसके तैद शहर में और गाओं में सोचोगज के प्लॉट और सोगज के प्लॉट के साथ निर्मान के लिए आर्थिक मदद हमारे ऐसी वर्ग के लोगों को मिले उसके लिए स्कीम प्रदेश में लागी परेंगे ऐसी बीसी साथियों को मिले इसके साथ कुमार समाज को एक जो यह माटी के काम करते हैं माटी कला बोर्ड बनाया गया है मगर माटी कला बोर्ड के तहट आज उनको मिट्टी नहीं मिलती तो हमारे गाओं में पंजबा की जमीने हैं वो पंजबा की जमीने हैं जैसे वकफ बोर्ड के अंदर जमीन बोर्ड के आधीन है जितनी पंजबा की जमीन है उनको माटी कला बोर्ड के तहट सोपी जाएगी जिससे जो हमारा कल्चर है उसको हम अपले कर पाए उसके साथ जिन जिन गाओं में आज ऐसी चुपाले नहीं है वहां पर डॉक्टर भीमराओं बेटकर भवन का निर्मान किया जाएगा करमचारियों के लिए OPS स्कीन को दुबारा परदेश के अंदर हम लागू करने का काम करें सभी करमचारी चाहे वो कॉंट्रेक्चल क्यों ना हो उनको कैसलेस मेडिकल सुविदा परदेश के अंदर मिले इसके लिए विशेश योजना की शुरुवात करी जाएगी और जो एक निदन हो जाता है टेक्स ग्रेशिया स्कीम उसके लिए लागू करी जाएगी ड्यूटी के समय वीर्गती प्राप्त करने वाले अर्थसेनिक बलों को जो हमारा सैनिक अर्थसेनिक बोर्ड है उसके तहथ सेना के जमानों के पराबर सहित का दर्जा देने का काम किया केदर सरकार को हम रिकमेंडेशन देकर बेजेंगे कि जल्द आठवे वेतनायोग की गठन किया जाए जिसके तैद करमचारियों का बला हो और एक जो छोटे दुकांदार हैं छोटे दुकंदार को आज के दिन आर्थिक तोर पर एक सीमित मदद मिलती है और कई बार इंसिडेंट देखे गए हैं कि शोट सर्किट के कारण हो या कोई और कारण हो उनकी छोटी दुकान में और जगे दुर्गटना के तहट नुच्छान हो जाता है उसके लिए विशेश इंस्वरेंस स्कीम प्रदेश में हम लागू करेंगे जिसके तहट अमारे दुकांदार साथियों को भी आर्थिक तोर पर नुक्सान के लिए बरपाई जो है वो इंस्वरेंस स्कीम के तहट हम करा पाए कई ऐसे विशे भी हैं जो मैं टच नहीं कर पाया हूं जैसे डिजिटल लाइबरेरी का निर्मान है ड अब आड़ शट सो गाउं के पंचायत नहीं त्रेसट सो पंचायते हैं अड़ सट सो गाउं अड़ सट सो गाउं के अंदर हम परदेश में डिजिटल लाइबरेरी का निर्मान करेंगे जो हमारे सिटिंग सरपंच पंच जिलापरिश्द ब्लॉक समिति के मेंबर है इनके सरपंचों के लिए 8000 रुपया प्रतीमा पंच के लिए 3000 रुपया प्रतीमा पंचायत समिसिजिर के सदसे जिनको ब्लक समित्य के सदसे कहते है पात अजार रुपय प्रतिमा और जिला प्रिशद के मेंब्रों को 10,000 रुपय प्रतिमा दिया जाएगा उनरे दिन के तौर पर जिसके तहत उनके जो दिन भर के कारे रहते हैं खर्चे रहते हैं उनमें उनकी आर्थिक मदद हो परदेश के अंदर विपारी कल्यान बोड तो बन गया मगर उसको आने वाले समय में विपारी कल्यान आयोग का दर्ज़ा हम देने का काम करेंगे जिसके अंदर अधिकार उनके बड़े उसके तहत कई ऐसे कदम है जैसे आज के दिन दोनों किडली फेल हो जाती है और परिवार पे रेगुलर डायलेसिस का एक बहुत बड़ा अर्थिक बोज़ बनता है उन पेशेंट्स को भी जो हमारी विर्द आवस्ता पैंशन है उसके बराबर पैंशन देने का काम करेंगे राइट टू हेल्थ का दर्जा प्रतियक नागरिक को हम दिलवाने का काम करेंगे गंबीर बिमारियों से जो पीडित लोग है जैसे पीछे हम काम्याब रहे कैंसर के स्टेज 4 के पेशेंट को पैंशन देने में जो दवाईया है उनको पुझाने के लिए मगर गंबीर बिम पांदार रेडी फडी वाड़े और सब्ताइक बजार लगाने वाड़े लोगों को भी मुफ्त दुरगटना बीमा योजना के तहत कवर करने का करें हमारी सरकार करेंगी और जितने कोशल रोजगार के तहत करमचारी आज लगे वे हैं उनके लिए विशेश कानून लाया जाएगा जिसके तहत उनको जॉब सेक्यूरिटी हम देने में काम्याब रहें शेहरों में जितने हमारे खाली प्लॉट है उन प्लॉटों के उपर आज के दिन प्रॉपर्टी टैक्स लगता है और खाली पड़े प्लॉट का भी एक आम नागरिक को जहां वो निवास या को द्योग नहीं करता बड़न मेहन करने का काम करता है उसके लिए उसको प्रॉपर्टी टैक्स पूरी तौर पर छूट देने का काम हम लोग आने वाड़े समय में करेंगा अब मैं जिला दर जिला अगर मुखे जो अमने प्लैन बनाया है पंचकुला में यह आई आई आर्ट प्रोसेसिंग यूनिट हम देखते है और अटिकल्चर और अग्रिकल्चर लगब एक ऐसा इस्यू बन चुका जिसको प्राथमिक्ता के साथ आज बढ़ाया जाए उसके अज सिर्षा के अंदर जो हमारे वेकलिपिक क्रिशी और फिशरी का एक साहता के इंदर हम बनाएंग इसार के अंदर फिल्म सिटी का निर्मान किया जाएगा बिवानी में एजुकेशनल सिटी क्योंकि एजुकेशन बोर्ड बिवानी के अंदर है उसका निर्मान किया जाएगा जजजर के अंदर इंटरनेशनल लेवल का क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा बुडगाओं के अंदर जो हमारे working woman उनके लिए बड़ी मातरा में hostel का निर्मान किया जाएगा कबड़ी का एक center रहा है और प्रो कबड़ी ने दिखाया है कि सोनिपत की जमीन से बड़ी मातरा में कबड़ी प्लेयर जा रहे हैं तो कबड़ी का एक बड़ा pressure सोनिपत में निर्मान किया और यह emergency services है इसका एक बहुत बड़ा excellent center हम निर्मान करेंगे जिस परकार से हमने पिछले सालों के अंदर जीन में एक बड़ा fire college जिसके निर्मान सिर्फ देश में एक ही जगे है नादपूर के अंदर जो fire safety college है उसका निर्मान किया जाएगा मैं चाहूंगा तंदर शेकर जी भी कोई और विशे मेर से अचुता रहे गया उसको छूने का काम करें बगर हमने एक vision बनाया है जिसमें 36 विरादरी हो और 36 विरादरी के साथ साथ युवा से लेकर बुदूर्ग प्रतियक वर्ग को महिला हो पुरुष हो हमने चुने का काम किया और सभी वर्गों को साथ लेकर जन्नायक जनता पार्टी और अज्याद समाज पार्टी का यह गत्वन्दन इस जन्सेवा पत्र को और याना की जनता के लिए समखने कि वैसे तो मोटी मोटी सभी जो चर्च करके विशे हम लोगों ने बनाए हैं वो तुसे इंजिन आपके सामने रख दिये तीन चार इंपोर्टेंट हैं जो इनों नहीं जिनका जिस पर ज्यादा जोड़ था कि सभी निज्य स्कूलों में इसकी सिमा तैय होगी टैक्टर की तर्ज़ पर टूविलर की खरीद में भ और युवा नेत्रत के प्रोशान के ध्यान में रखते प्रतेक वस चात्सन चुनाओं जो है कराए जाएंगे यह बहुत इंपोर्टेंट विशे थे सारी विशे रख दे गए बाकी पीडियाप में हैं मीडिया के साथ्यों का धन्यवाद जन्ना एक जन्ता पार्टी आजा समाज प्रटी जेजेबी गटबंदन बहुत मैंत्रकुन भूमिका हर्याना की राजनीति में अदा करेगा अभी जो कुछ चल रहा है वो तैयारिया थी आज से और तैयारिया मजबूत होंगी और आने वाले दो तिन दिनों में आपको इन तैयारियों का असर वोट के हो जाते हैं तो उनके लिए भी पिंशन की व्युवस्ता हम लोग करेंगे जिससे मीडिया के साथी भी अपने आपको अकेला मैसूस ना करें वो भी हमारी तरह संगस करके हमारे विश्यों को जनता के सामने रखते हैं उनका काम भी सराली है और मैक्सिमम हमारा प्रयास यू अपने आपको अकेला मैसूस ना करें और उसको उसका मनोबल ना किरें वह अपने जो लोग पड़े लिखें के रोजगार की जल्दी जल्दी वेवस्ता हो इसके हमारा को करता है दन्यवाद एक चीज़ और मैं आड़ करतू हम रहेगी हमने कंस्रक्शन लेबर वेलफेर ब बता है कि एक गरीब रिजिस्टर्ट कंस्रक्शन लेबर वर्फेर बोर्ड के वरकर के बच्चे को एक लाख रुपे की आर्थिक साहिता दी जाते है उसकीम को हम सभी बीपील परिवारों के लिए भी लागू करेंगे कि गरीब का बच्चा भी शहरों में जाकर माबाप प अपनी हायर एक्जामिनेशन की त्यारी करें और मुझे खुशी है चंदर्शेकर जी ने मीडिया के साथियों की बात करी यह सभी मीडिया के साथी भी जानते हैं अगर दस अजार रुपे की पैंशन को ग्यारा अजार रुपया करने का वादा बीजेपी लेकर आई तो मैं हमारे जो रिजिस्टर्ड पत्रकार हैं उनको आर्थिक मदद दी जाती है इसके साथ साथ क्योंकि आप लोगों की मुमेट बहुत एक्स्टेंसिव रहती है आप पूरा दिन फील्ड के अंदर कवर करते जितने हमारे रिजिस्टर्ड साथी है पत्रकार उनके लिए स्कीम हम लेकर आएंगे कि अगर आपकी दूरान आप कवरेज कर रहे हैं या अपने पत्रकारिता के कारे पर निकले में को दुर्गट ना हो जाती है तो आपके परिवार को आर्थिक साहिता के लिए प्रदेश की तरफ से एक योजना लागू करेंगे एक निवेदन मैं स्कीम का आपको आज ही उपलब्द हो जाएंगे आप सभी आए आपने हमारा साथ भी दिया आप लोग तंतर के अंदर एक महतपून हिस्सा हो जो हमारी बात को प्रदेश के प्रतियक नागरिक तक पहुचाने का आज काम कर रहे हो मैं आप सब का धन्यवाद करेंगे